नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। हिंदी भाषा शिक्षण के महत्वपूर्ण प्रश्नों का वीडियो आपके सामने प्रस्तुत है। पार्ट वन से लेकर पार्ट फोर तक का वीडियो हिंदी शिक्षण का अपलोडेड है, उसे भी देखिए। आपका एग्जाम बहुत नज़दीक है, इन प्रश्नों को पूरा देखिए, प्रैक्टिस करिए। सबसे महत्वपूर्ण शिक्षा का उद्देश्य क्या है? ज्ञानात्मक उद्देश्य, भावनात्मक उद्देश्य, क्रियात्मक उद्देश्य। तो उपरोक्त सभी शिक्षा के महत्वपूर्ण उद्देश्य हैं। हिंदी राजभाषा है केरल की, आंध्र प्रदेश की, कर्नाटक की, इनमें से कोई नहीं। तो हिंदी राजभाषा इनमें से किसी की नहीं है, क्योंकि केरल की मलयालम, मलयालम, आंध्र प्रदेश की तेलुगु, कर्नाटक की कन्नड़ राजभाषा है। व्याकरण शिक्षण की उपयुक्त विधि, व्याकरण शिक्षण की उपयुक्त विधि इन तीनों में कौन सी है? तो आगमन, निगमन, आगमन निगमन, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर है आगमन निगमन, आगमन निगमन। वर्तमान में मातृभाषा किस विधि से दी जाती है? प्रत्यक्ष विधि, अप्रत्यक्ष विधि, संरचना विधि, इन सभी से। तो मातृभाषा की शिक्षा इन सभी से दी जाती है, प्रत्यक्ष विधि भी, अप्रत्यक्ष विधि भी, संरचना विधि भी। तो सही आंसर होगा इन सभी से। भाषा प्रयोगशाला में शिक्षण किस रूप में होता है? भाषा प्रयोगशाला में शिक्षण किस रूप में होता है? व्यक्तिगत रूप में, सामूहिक रूप में, व्यक्तिगत एवं सामूहिक रूप में, इन सभी रूप में। तो सही आंसर है इन सभी रूप में। अगर ऑप्शन सी की जगह ऑप्शन होता उपर्युक्त में कोई नहीं, तो हमारा आंसर होता व्यक्तिगत एवं सामूहिक दोनों रूप में। परंतु ऑप्शन एक दिया हुआ है इन सभी रूप में, तो ये ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा, ऑप्शन सी। खेल विधि को निश्चित रूप किसने प्रदान किया? खेल विधि को निश्चित रूप प्रदान किया था फ्रोबेल ने। फ्रोबेल ने खेल विधि को प्रतिपादित किया, खेल विधि से संबंधित सिद्धांत दिए। फ्रोबेल नाम से ही मैंने जैसा कि बोला है, फ्रोबेल, बेल और खेल। मांटेसरी प्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित है? आत्मशिक्षा, ज्ञान इंद्रियों द्वारा शिक्षा, स्वतंत्रता, उपर्युक्त सभी। तो जो मांटेसरी प्रणाली थी वो आत्मशिक्षा, ज्ञान इंद्रियों द्वारा शिक्षा, स्वतंत्रता, उपर्युक्त सभी पर आधारित थी, याद रखना है। प्रोजेक्ट प्रणाली का आविष्कार किसने किया? प्रोजेक्ट प्रणाली का आविष्कार किसने किया था? ड्यूवी, पार्कर, किलपैट्रिक, प्लेटो। तो सटीक आंसर है इसका किलपैट्रिक। प्रोजेक्ट प्रणाली की खोज किलपैट्रिक ने की थी।
बेसिक शिक्षा प्रणाली में भाषा किस माध्यम से दी जाती है? बेसिक शिक्षा प्रणाली में भाषा किस माध्यम से दी जाती है? हस्तकौशल, प्राकृतिक पर्यावरण, सामाजिक पर्यावरण, उपर्युक्त सभी। तो सही आंसर इसका है प्राकृतिक पर्यावरण। प्राकृतिक पर्यावरण याद रखना है, महत्वपूर्ण है। बेसिक शिक्षा प्रणाली भाषा किस माध्यम से दी जाती है बेसिक शिक्षा प्रणाली में? तो प्राकृतिक पर्यावरण। किंडरगार्टन, किंडरगार्टन प्रणाली का आविष्कार किसने किया था? फ्रोबेल, मॉन्टेसरी, डाल्टन, ड्यूवी। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो फ्रोबेल जो थे उन्होंने किंडरगार्टन प्रणाली का आविष्कार किया था। ये जर्मनी से संबंधित मनोवैज्ञानिक थे। इसका मतलब होता है बच्चों का गार्डन या बच्चों का बगीचा, तो याद रखना है। संरचनात्मक पद्धति की प्रमुख इकाई है। संरचनात्मक पद्धति की प्रमुख इकाई क्या है? शब्द, वर्ण, शब्दक्रम, वाक्य। तो संरचनात्मक पद्धति की प्रमुख इकाई, प्रमुख इकाई क्या है संरचनात्मक, संरचनात्मक पद्धति की? तो जब संरचना, संरचनात्मक पद्धति आ जाए, संरचनात्मक पद्धति आ जाए तब प्रमुख इकाई हो जाती है वाक्य। वाक्य संरचनात्मक पद्धति की प्रमुख इकाई है, ठीक है, ये याद रखना है। संरचनात्मक पद्धति प्रक्रिया का पक्ष है प्रस्तुतिकरण, अभ्यास, उपर्युक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो प्रस्तुतिकरण भी है, अभ्यास भी है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? उपर्युक्त दोनों, उपर्युक्त दोनों। प्रत्येक पाठ के प्रारंभ में होना चाहिए पाठ का सार, परिशिष्ट, प्रस्तावना, अभ्यास। तो प्रत्येक पाठ के प्रारंभ में होना चाहिए प्रस्तावना, महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न, प्रत्येक पाठ के अंत में क्या होना चाहिए? तो प्रारंभ में प्रस्तावना होना चाहिए और अंत में पाठ का सार, प्रस्तावना, मानचित्र, परिशिष्ट। तो पाठ का सार प्रत्येक पाठ के अंत में होना चाहिए। पांच बिंदु मापनी पाठ्य पुस्तक की विशेषता है अति उत्तम, उत्तम, सामान्य, निकृष्ट, अति निकृष्ट, ये सभी। तो सही आंसर है इसका ये सभी, इसको याद रखना है। पांच बिंदु मापनी पाठ्य पुस्तक की विशेषता अति उत्तम, उत्तम, सामान्य, निकृष्ट, अति निकृष्ट, ये सभी विशेषता होती हैं।
तीन बिंदु पाठ्य पुस्तक की विशेषता है अति निकृष्ट, औसत, निकृष्ट, अति उत्तम। क्या होगा सही आंसर? तो तीन बिंदु पाठ्य पुस्तक की विशेषता पूछे तो सही आंसर हो जाएगा औसत। औसत, ठीक है, महत्वपूर्ण है। ज्ञान, अनुभव, भावनाओं, विचारों, प्रवृत्तियों तथा मूल्यों के संचय का साधन है। विषय प्रवेश, उपसंहार, पाठ्य पुस्तक, ये सभी। तो सही आंसर क्या होगा? ज्ञान, अनुभव, भावनाओं, विचारों, प्रवृत्तियों तथा मूल्यों के संचय का साधन है। क्या है संचय का साधन? पाठ्य पुस्तक। पाठ्य पुस्तक। हर समय ये सभी उपर्युक्त सभी आंसर नहीं होता, कभी-कभी कोई एक ऑप्शन उत्तर होता है। पाठ्य पुस्तक यहाँ पे आंसर सही है। आज के वीडियो में इतने ही, बहुत बहुत।